Hello guys, welcome back myself S K Agrawal. और आज अपन बात करेंगे ख़ास तौर से जो भी स्टूडेंट nd grade के एग्ज़ाम में अपीयर होने वाले हैं आ, उनके जो सेंटर हैं वो जारी कर दिए गए हैं। तो rpsc की जो एस एस ओ आई डी है या फिर अपन कहें एस एस ओ आई डी के थ्रू भी आप देख सकते हो। तो आपको किस प्रकार से आप देख सकते हो, सबसे पहले अपनी जो एस एस ओ आई डी उसको लॉगिन करना है। लॉगिन करके अपना जो रिक्रूटमेंट पोर्टल है वहाँ पर आपको जाना है। वहाँ पर जैसे ही आप जाओगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरलॉक है या फिर इंटरफेस है वो आपको दिखाई देगा। तो इस इंटरफेस पे जैसे ही आप देखते हो तो सबसे पहला जो क्लिक करोगे आप, click here to know district location senior secondary teacher competitive exam 2022 के ऊपर आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे, क्लिक करते ही कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। इसमें सबसे पहले नीचे की तरफ हम देखेंगे नो योर सेंटर लोकेशन। तो यहाँ से आप अपना सेंटर लोकेशन पर क्लिक कर कर आप अपने जो एप्लीकेशन नंबर है ये वो इस प्रकार से आप एंटर कर सकते हो। जैसे ही अपने डाल दिए यहाँ पर, और यहाँ पे आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है वो आप इंसर्ट कीजिए। यहाँ पे आपका मंथ आ जाएगा और यहाँ पर आपका डे आ जाएगा। और यहाँ पे जो नीचे की तरफ है वो जो सेंसिटिव कोड है वो आपको डालने हैं। और जैसे अपन इसको सबमिट करेंगे, सबमिट करते ही आपके पास में कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आपका जो नाम है, आपकी पोस्ट, एप्लीकेशन आईडी और यहाँ पे जो आपके पेपर हैं उनकी पोस्ट नेम, सेंटर लोकेशन और एग्ज़ाम और शिफ्ट दैट वो सामने है, जैसे कि यहाँ पर दिखाया गया है हिंदू, हिंदी और सेंटर आपका जो भी सिटी है आपकी, और यहाँ पर आपकी एग्जामिनेशन दैट है और शिफ्ट दिखा रखी है मॉर्निंग या इवनिंग में। तो इस प्रकार से आप nd grade का अपना जो सेंटर लोकेशन है वो देख सकते हैं अपनी S S O I D portal के थ्रू। और जो इनके एडमिट कार्ड है वो इसी से S S O I D से भी आप देख सकते हो और डायरेक्ट rpsc की साइट से भी आप डाउनलोड कर सकते हो। तो जो भी आपकी एग्जामिनेशन डेट होगी उससे चार दिन पहले आपका जो है वो एडमिट कार्ड है वो जारी कर दिया जाएगा। तो S S O I D के थ्रू सेम इसी मेथड से आप देख पाओगे। तो आज के लिए ये सूचना यहीं कंप्लीट होती है। Thank you friends.